HPCL ने 200 vacancies के लिए recruitment अनौस कर दिया है और ये जो recruitment है वो without gate होने वाला है मैंने already इसके regarding video बनाया था वो video आपको i button में मिल जाएगा इस video में हम बात करेंगे इसका जो selection process है वो क्या होने वाला है plus इसका जो selection process में exam है उसका syllabus क्या होने वाला है और exam pattern क्या होने वाला है तो पूरा detail में बात करेंगे और ये जो syllabus है वो आप download भी कर सकते हो वो भी official website से तो सभी के रिकाने के इस video में बात करेंगे तो video को इन तक ज़रूर देखे अगर आपको ये video पसंद आएगा तो definitely इस video का like करना और अपने दोस्तों के साथ share करना जो HPCL का exam देने वाले है तो यहाँ पे मैं एक important बात बताना चाहूँगा HPCL का जो recruitment है उसमें final layer वाले भी eligible है अगर आपने अभी तक HPCL के लिए apply नहीं किया होगा तो जल्दी से जाके इसके लिए apply कर दिजिए जिसका link में आपको description में दे दूँगा आपको आप से apply कर सकते है आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ important बात आपको बताना चाहूँगा अगर आप gate 2022 या फिर gate 2023 के लिए prepare कर रहे हो तो आपके लिए और अकडे में लेके आरे preparation batches for gate 2022, gate 2023 यह जो batches है वो 17 मार्स से start होने वाले है यहाँ पे सीखाने वाले एजुकर्स का नाम है रविंद्र वाबू, संचित, जैन, विश्नु, एससर, अंकित, गोयल जैसे top एजुकर्स जिनको 15 साल से ज़्यादा का teaching experience है यहाँ पे आपको 800 प्लस अवर्स का video lectures मिल जाएंगे जो आपके gate और EAC का course cover करेंगे सबसे important बात है कि यहाँ पे आपको special classes with doubt soloing session भी मिल जाएंगे जिसका आप फाइदा उटा सकते हो अगर आप इसमें enrollment करना चाहते हो तो आपको link description मिल जाएगा आप वहाँ से enrollment कर सकते हो enrollment करते समय आप मेरा core service किजिए जो कि है नोक्यूलेटर के अनो डवली सी यू एले टी ओर जो अभी screen पे flash हो रहा है और आपको description मिल जाएगा जिससे आपको 10% का instant discount मिल जाएगा अभी बात करते है HPCL का recruitment है उसमें selection process क्या होने वाला है उसके लिए मैं official website पे लेके जाओंगा वहाँ पे पहले selection process की बात करेंगे उसके बाद हम syllabus की बात करेंगे यहाँ पे selection तीन पार्ट में होने वाला है पहले तो computer based test होगा उसके बाद group task होगा और उसके बाद personal interview यह तीन स्टेज में recruitment होने वाला है तो main जो part होने वाला है वो है computer based test तो computer based test की बात करें तो यहाँ पे कोई भी negative marking नहीं होने वाली है बहुत अच्छी बात है यहाँ पे कोई negative marking नहीं है बढ़ यहाँ पे दो section में exam होने वाली है एक तो है general aptitude अभी बहुत सरी PSU इस पे ज़्यादा फोकस दे रहे है general aptitude तो general aptitude के लिए आपका syllabus मोच लिए हो जाएगा English language, quantitative test और intellectual potential test तो इन तीन पार्ट में हम detail में आगे डिसकूस करते हैं बढ़ यह तीन पार्ट होने वाले है यहाँ पे दूसरा पार्ट जो रहेगा वो technical professional knowledge मतलब समझे अगर आपने mechanical किसे apply किया है तो आपका subject जो रहेगा हो mechanical रहेगा civil से apply किया तो civil, electrical से electrical और instrumentation वालों के लिए instrumentation तो यहाँ पे चारी branch eligible है तो वो भी एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पे देखिए mechanical engineering वाले eligible है, civil वाले eligible है और electrical और instrumentation तो यह चार branch से आप ही eligible है इसके रिगार्णे के detail वीडियो कैसे apply करना है आपको i button या फिर description में मिल जाएगा तो यह जो रहेगा वो आपका exam pattern रहेगा technical subject और general aptitude total 50-50 marks के लिए आने वाला ही है वैसा बोला जा रहा है confirm बात नहीं है बट 50-50 marks के लिए आएगा मतलब 50 marks के लिए general aptitude और 50 marks के लिए technical subject तो इस तरह से इस exam का mark distribution होने वाला है तो अभी बात करते हैं यह जो CBT exam है HPCL का उसका syllabus क्या होने वाला है उसके लिए मैं official website पर आगे हूँ यहाँ पर देखिए return test का जो भी part होने वाला है यहाँ पर पूरा detail mention है तो यहाँ पर देखिए general aptitude जो section 1 है अपना उसमें intellectual potential एक topic रहेगा logical reasoning, data interpretation quantitative aptitude, test of English language तो यह जो 5 point है वो important रहेगा quantitative में सभी जो quantitative aptitude के जो topics रहते हैं वो सभी आ जाएंगे logical reasoning में logical topics जो भी रहेगे वो सभी आ जाएंगे और English में जो English का जो part है वो सभी आ जाएगा यहाँ पर detail syllabus नहीं है general aptitude का पर general aptitude से कोई भी question पूछा जा सकता है अभी बात करते है second section की जो technical और professional knowledge है तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सभी branches का यहाँ पर mention है अपना जो रहेगा वो officer trainee engineering discipline से है तो यहाँ पर जो syllabus है वो ही अपना रहेगा तो जैसे mechanical और civil और instrumentation और electrical यह 4 branches seriesable है तो उनका इस syllabus हम देखेंगे तो यहाँ पर mechanical का उपन करता हूँ एक नए tab में ओके तो mechanical की बात करें तो यहाँ पर आपको engineering mechanics देखने मिल रहा है engineering materials मिल रहा है फूरा detail यहाँ पर दिया हुआ है उसमें plus आपको 3 machines दिख रहा है thermodynamics, engineering energy conversion, fluid mechanics, vibration design fluid machine joining, machine tools and machine operations methodology and inspection, computer integrated manufacturing, production and planning control inventory control मतलब जो भी gate में syllabus था similar syllabus आपको यहाँ पर देखने मिल रहा है थोड़ा बहुत अलग रहेगा बट similar syllabus आपको यहाँ पर देखने मिल रहा है जैसे operation research था product design and development इंडेस्टर से engineering economics और casting management information system pump and compressor तो इस तरह से syllabus होने वाला है detail syllabus आप directly download कर सकते हो इसका link में description में देदूँगा आप directly वासे download कर सकते हो next बात करते है civil के syllabus की वो भी मैं अलग टैब में open कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए mechanics, structure analysis, concrete structure, steel structure, soil mechanics, foundation engineering, fluid mechanics and hydraulics, hydrology, irrigation, water requirements, air pollution, municipal solid waste, noise pollution, serving तो यह important topics यहाँ पर civil engineering के लिए होने वाला है इसको थोड़ा zoom कर देता हूँ तो यह आप देख सकते हो इसका PDF आपको मिल जाएगा तो don't worry next बात करते है civil की तो civil का भी syllabus यहाँ पर mention है जो भी eligible branches है उसका ही syllabus देख लिए बाखी इस जनका important नहीं यहाँ पर next रहेगा analog और digital electronics, control system, electrical circuit and fields, electrical and electronic measurements, electrical machines, power electronics and drives, power system, signal and system so यह topic यहाँ पर electrical के लिए होने वाला है next रहेगा instrumentation, instrumentation वाली eligible है यहाँ पर electronics, telecommunication और chemical की कोई भी vacancy नहीं है इस बार तो instrumentation की बात करें तो यहाँ पर basics of circuit measurement system, traducer, mechanical measurement and industrial instrumentation, analogical electronics, digital electronics, signal and system, communication, electrical and electronics measurements, control system and process control और analytics and optical biomedical instrumentation तो यह सभी का PDF आपको मिल जाएगा यह सिलाबस था सभी का तो आपको directly यहाँ से मिल जाएगा official website का सिलाबस है तो definitely 101% करेक रहेगा तो यह इससे आप अपना preparation कर सकते हो वैसे तो 15 application form बरने का last date है HPCI recruitment के लिए आप जल्दी से जाकि इसका application form बर दीजे अगर आप इसके लिए apply करना चाहँ दो यहाँ पे final error वाले eligible है तो यह चीज़ धहन में रखिए और इसके लिए apply कर दीजे तो फिलाल इस video में इतना ही अगर आपको पसंद आएगा तो इस video को like कीजे शेर कीजे और मुझे comment section में बताईए कि आपको यह video कैसा लगा और चैनल को ज़रू subscribe कीजे धन्यवाद झाल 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 कि अबड़ एको यह चीजे अबड़ झाल